Hello friends, welcome back to my channel Tabrez Malik. उम्मीद करता सब अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी चीज़ जिसको हम नाम दे सकते हैं dark reality of abroad jobs. जो आपने थंबनेल देखा उस पर बात करूंगा। हकीकत कि हम सोचते क्या है, हमें मिलता क्या, क्यों मिलता है, उसके पीछे के रीजंस क्या हैं, आज आपको जाननी ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सारे लोगों का कंप्लेंट्स मैं देखता हूँ कि मलिक भाई हमें बोला कुछ और काम गया था, दिया कुछ और है। तो चीज़ों को थोड़ा समझते हैं कि भाई ये इसमें फैक्ट कितनी है कि हमें काम कुछ बोला जाता कि दिया कुछ जाता। सबसे पहले एक आम इंसान के साथ बात करते हैं कि मैं एक अकाउंटेंट हूँ और मैंने अप्लाई किया है as a jobs in Europe, किसी भी कंट्री में। मेरा काम है डे टू डे मेरा रिपोर्ट बनाना, चाहे सेल्स हो, परचेस हो, अकाउंट्स के जितने भी काम हैं उसको रिपोर्ट बना के मेरे हेड को देना। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि मेरे को एक अच्छी सी कैबिन मिलेगी, एक ऑल इन वन लैपटॉप मिलेगा, पीसी मिलेगा, जो भी है, और फास्ट मूविंग चीज़ें मिलेंगी, और मेरे पास ऑफिस बॉय बैठा होगा या जो भी बैठा होगा, मैं उसकी कॉफ़ी मंगाऊंगा। बट दोस्तों, इन सब से अलग ये सारा बात झूठा है। रीज़न बताता हूँ। इंडिया में और गल्फ़ में, खासकर इंडिया में ये चीज़ें बड़ी आम है कि आपको एक छोटा सा जब पोजीशन भी मिलता है ना, तो आपके आसपास होड़ लग जाती है लोगों की, सेवा करने की, चमचागिरी करने की, कि यार ये बंदा सीनियर है, ये अकाउंटेंट है, ये कैशियर है, तो ये मेरे को ये करके देगा, तो चलो मैं इसका चाय बना के देता हूँ, इसको मैं कॉफ़ी बना के देता हूँ, इसकी मैं चापलूसी करता हूँ, इसको मैं सब कुछ बताता हूँ। ये हिंदुस्तान में होता है। और एक और चीज़ बताता हूँ हकीकत के बारे में। एक्चुअली अगर देखा जाए तो अगर मैं सिर्फ एडमिन क्लर्क का काम करता हूँ तो मैं अपने आप को बढ़ावा दिखाने के लिए उसमें बता देता हूँ कि मैं रिकन्सिलेशन भी करता हूँ, मैं फाइनेंशियल रिपोर्ट भी बनाता हूँ, मैं कॉस्टिंग का भी काम करता हूँ, सब कुछ दिखा देता हूँ। लेकिन जब आप वहाँ पे पहुँचते हैं तो वहाँ का माहौल थोड़ा अलग होता है। अलग इन द सेंस ऐसा होता है कि जो यूरोप में जब काम किया जाता है वो इंडिया के जो आपके एजुकेशन से, इंडिया के जो एक्सपीरियंस है, उसको जीरो बटा जीरो सन्नाटा माना जाता है। सिंपल भाषा में एक बात बताऊंगा तो आपको शुरुआत कहाँ से की जाती है, छोटे पोजीशन से। ऐसे कह सकते हैं कि भाई आपको पहले दिन आपको दिया जाएगा कि भाई ये पेटी कैश का कॉपी है, इसको एंट्री मारो। तो मेरे भाषा में ना समझते हुए मैं आसान भाषा में स्टोर कीपर की बात करते हैं। किसी का एक सीवी आया, बोला मलिक भाई मुझे स्टोर कीपर का जॉब करना है। मैं बोला ठीक है भाई मैं करवा दूंगा। मैंने शब्द बोला स्टोर कीपर। अब स्टोर कीपर कई टाइप के हो सकते हैं, फैक्ट्री में हो सकता है, कंस्ट्रक्शन साइट पे हो सकता है, होटल में हो सकता है, रोड्स के काम में हो सकता है, ओपन स्पेस में हो सकता है। स्टोर कीपर की परिभाषा बड़ी अलग है, ठीक है। अब बंदा सीवी में सब मेंशन करता है कि मैं यहाँ काम किया हूँ, इतना साल काम किया हूँ, मेरा ये कोर्स है, मेरा वो कोर्स है, फलाना है, ढिमका, सब मेंशन करते हैं। रियलिटी में जब वहाँ पहुँचता है तो मालूम पड़ता है कि बंदे के पास जो स्टोर कीपर का नॉलेज था वो सिर्फ इतना था कि मटेरियल जो आता था उसको काउंटिंग करके स्टोर में वो रखता था। एक छोटे से दुकान में वो हो सकते हैं, किसी में भी। फैक्ट ये है कि स्टोर की का काम बहुत अलग-अलग होता है। अगर कंस्ट्रक्शन साइट पे देखा जाए तो उसके बहुत हार्ड काम होते हैं। स्टॉक लेने के अलावा बहुत सारी चीज़ें ध्यान देखना पड़ता है। टूल्स कहाँ रखा हुआ है, टूल्स की सप्लाई बराबर है। कभी-कभी टूल्स खुद उठा के साइड पे कंस्ट्रक्शन के बंदों को दिया जाता है, कभी-कभी खुद जाके टूल लेकर आना पड़ता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि पूरा स्टोर को खुद हैंडल करना पड़ता है, नीचे से सामान उठाना पड़ता है, और जिस जगह में सामान रखा है वहाँ से आपको रैक को उठा के नीचे सफाई भी करना होता है। ये होता है स्टोर कीपर का काम। हम जो सपने देखते हैं कि हम लैंड करते ही हमें एक मिलेगा आलीशान बंगला, उस बंगले में मिलेगी एक आलीशान मास्टर बेडरूम जिसमें लगा होगा पूरा वॉशरूम अटैच्ड होगा, बालकनी होगी और बाहर चेयर रख के मैं कॉफ़ी पीऊँगा। ये सोच हमारी होती है पहुंचने के बाद। ये मेरी भी सोच थी जब मैं दुबई आया कि मुझे भी रिसीव किया जाएगा, अपार्टमेंट मिलेगा, उसके अंदर सब होगा, लेकिन हकीकत की दुनिया से एकदम अलग मुझे जगह मिला। जब मैं आया तो मुझे 30 डिग्री में मुंबई वाले में रहने की आदत थी। आज मैं 2009 की 10 की बात बता रहा हूँ। सडनली जब मैं 48 डिग्री में बाहर निकलता हूँ टर्मिनल वन से, और जो मुझे गर्म हवा लगती है मैं फटाक से अंदर भागता हूँ। फिर वहाँ जो ड्राइवर जो पिकअप करने आए थे उन्होंने बोला बेटा यही माहौल है। यहाँ से उन्होंने पिकअप किया एक बड़े से वैन में। मुझे लगा था कार आएगी, लेकिन दोस्तों वैन थी, पिकअप वैन जो होती है, जो मटेरियल लेके जाते उसमें डाल दिया गया, उसमें मेरा लगेज डाल दिया, आगे बैठाया गया। और मैं सपने देख रहा था रोड पे। जब दुबई के रोड पे मैं चल रहा था तो बड़े बड़े सपने देख रहा था, लेकिन मुझे छोड़ दिया गया दुबई के एक मीना बाज़ार में। वहाँ पे एक एकोमोडेशन था, जिस एकोमोडेशन पे सेकंड फ्लोर पे हम खुद थर्टी के जी का लगेज हम लेके ऊपर चढ़े और एक कमरे में हमारा लगेज रख दिया गया और अंधेरा, बंद अंधेरा था उसके अंदर। बोला गया अभी लाइट ऑन मत करना, ड्यूटी का टाइम वाले लोग सो रहे हैं, साढ़े चार बजे उठेंगे तब ऑन करना। दोस्तों मैं दो बजे पहुंचा, ढाई घंटे मैं और मेरा दोस्त पीटर ऐसे ही बैठे हुए थे कमरे के अंदर। साढ़े चार बजे जब बंदे उठे, किसी बंदे ने हमसे बात नहीं की, हम भूखे थे, किसी बंदे ने हमसे पूछा नहीं, किसी ने कुछ नहीं पूछा। एक बंदे से सिर्फ हमने पूछा रेस्टोरेंट का, उसने सिर्फ बताया नीचे रेस्टोरेंट है, ना उसने हाल चाल पूछा कहाँ के हो। तो ये डार्क रियलिटी है काम करने के लिए Europe में भी। जब आप Europe पहुँचते हो तो ज़रूरी नहीं होता है कि आपका मालिक आपके लिए खड़ा हो।
पहले ही, शायद आपको घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, पाँच घंटा इंतजार करना पड़ सकता है। फिर ज़रूरी नहीं हो कि आपको जाने के बाद आपको खाना खिलाए, ज़रूरी नहीं है कि आपको खाना खिलाने के बाद आपको बेड रेडी मिले, शायद आपको लोहे के बेड पे, शायद ज़मीन पे आपको सोना पड़ सकता है। शायद जहां आप काम करने जा रहे हो, आप जो एक्सपेक्टेशन लेके गए थे वो अलग चीज़ है, आपको कोई वहाँ मदद नहीं करेगा, कोई मदद की गुंजाइश नहीं होगी, सारा पेपर वर्क को खुद करना होगा, खुद आके अकोमोडेशन कभी कभी ढूंढना पड़ता है, खुद आपको चीज़ें खरीदनी होती है, हर चीज़ की चीज़ें खुद करनी पड़ती है, खाना खुद बनाना पड़ता है, वॉशरूम जिस जगह काम करो वॉशरूम खुद साफ करना पड़ता है, किचन में जहाँ खाना बना रहे वहाँ खुद क्लियर करना पड़ता है, और हर चीज़ शेयरिंग के साथ की जाती है। ये नहीं जिस दिन आप बीमार हो आप काम नहीं करोगे, भले आपका अंडरस्टैंडिंग पीछे में दोनों का बैठ गया है अलग बात है, लेकिन फैक्ट यही है कि अगर बीमार भी हो तो आपको खुद उठना पड़ेगा, आपको खुद फीवर की, बुखार की, बदन दर्द की दवा खुद लेनी पड़ेगी, खुद बारिश में आपको राशन जाके लाना पड़ेगा, खुद ठंड के दिनों में आपको जितना भी ठंड लग रही है आपको बाहर जाके चीज़ें खरीदनी होंगी, खाना बनाना होगा, ड्यूटी पे जाना होगा, चाहे बारिश हो, आंधी हो, तूफान हो, उसमें आपको बस से सफ़र करना होगा। उसके बाद भी चीज़ें बता देता हूँ, कितनी भी प्रॉब्लम आ जाए आपको टाइम पे ऑफिस पंच करना होगा, वरना आपको सैलरी डिडक्ट करके मिलेगा, आप कोई बहाना नहीं मार सकते हो। ये नहीं बोल सकते हो कि बर्फ़ ज़्यादा पड़ गई थी, ठंड ज़्यादा पड़ रही थी, कोहरा बहुत था। खाने में भी आप नाटक नहीं कर सकते हो अगर आपको शेयरिंग फूड एकोमोडेशन कंपनी ने दिया है, क्योंकि आप जिस कंट्री में गए हो वहाँ पे सबको एक माना जाता है। अगर आपको कमरा नहीं जम रहा बाहर जाके बैठो, आपको उसी माहौल में जीना होगा। अगर आप एक चीज़ लेकिन फैक्ट बताऊं कि आपको कोई मारेगा नहीं, लेकिन अगर आप इस चीज़ से टॉर्चर से भागोगे, रियलिटी ये सोचोगे कि रियलिटी कुछ और था, तो आप वहाँ पे गलत हो, आप सरासर वहाँ पे गलत हो। दोस्तों मैं फिर से आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि जो काम आप करते हो इंडिया में या दुबई में, आप सोचोगे वो काम आपको वहाँ मिलेगा, पॉसिबल नहीं है। यहाँ के कई शेफ किचन हेल्पर में काम कर रहे हैं, कई शेफ किचन हेल्पर के क्लीनर में काम करना पड़ रहा है, क्योंकि वहाँ जो खाने के स्टाइल था वो मैच ही नहीं हुआ। आपने जो बोला था वो पिज़्ज़ा वहाँ जमा नहीं उनको खाना, तो आपको पिज़्ज़ा मेकर नहीं बनाया जाएगा, आपको पीछे भगा दिया जाएगा। आपके पास राइट्स होता है बहुत सारी चीज़ें की, लेकिन आप वहाँ पे फेल हो जाओगे क्योंकि वो प्रूफ कर देंगे कि आपको काम नहीं आता, आपने झूठ सीवी में बोला, आपने झूठ वीज़ा लिया, आपको बैन किया जा सकता है, आपको बैन करके वापस आपकी कंट्री में भेजा जा सकता है और फिर फ्यूचर में आपको कलंक लग सकता है। ये दोस्तों कभी मत सोचो कि आप जो काम यहाँ करते हो इंडिया में, पाकिस्तान में, यूएई के अंदर, सऊदी के अंदर, आपको सेम काम वहाँ मिलेगा। आपके नीचे लेवल का ही काम आपको देंगे, क्योंकि आपको यहाँ की एजुकेशन जीरो बटा जीरो है। So we do respect everyone. जो एक्सपेक्टेशन लेके सोच रहे हो वो रियलिटी नहीं है।
आपकी ज़िंदगी में बहुत तकलीफ आएगा। आप बड़े सपने देखते हो कि मैं एमिरेट से ट्रेवल करूंगा तो आठ घंटे में डायरेक्ट माल्टा पहुंचूंगा या क्रोएशिया पहुंच जाऊंगा कहीं भी। नहीं दोस्तों, रियलिटी ये है कि आपको पैसा बचाने के लिए विज एयर से जाना पड़ेगा, जहाँ पे आपको रात भर एयरपोर्ट पर उतर के सुबह दूसरी फ्लाइट लेनी पड़ती है क्योंकि पैसा बचता है। फैक्ट ये है कि आप बड़े सपने तुरंत देख लेते हो, आप स्ट्रगल करना ही नहीं चाहते हो, आपको ऑन द स्पॉट लगता है लाइफ चेंज हो जाए, ऐसी नहीं होती है। आपको भूख, प्यास, ठंड, गर्मी, हवाएं तेज चलेगी, कान में दर्द होगा, सर में दर्द हो, पैरों में दर्द होगा, बॉडी में दर्द होगा, हर चीज़ आपको सहन करके ही आगे बढ़ना पड़ेगा। आप ऑन द स्पॉट जाते ही कंप्लेंट नहीं कर सकते हो। हमारे इंडिया में सिस्टम है कि मोबाइल पे हम बात कर लेते हैं, लेकिन यूरोप में सिस्टम नहीं चलता। हमारे गल्फ में सिस्टम है कि हम बुखार का नाम पे छुट्टी ले सकते, बट वहाँ ऐसा नहीं होता है। वहाँ आपको हेल्थ मिनिस्ट्री को रिपोर्ट करना पड़ता है, आपको जाके एक सर्टिफिकेट मिलता है वो सबमिट करना पड़ता है, वरना आपकी डबल सैलरी ट्रिपल सैलरी काट के टर्मिनेट भी ऑन द स्पॉट किया जा सकता है। आपके अपने बॉस को हर अपडेट देना पड़ता है। ऐसा नहीं कि आप किसी भी कंट्री में काम करते हो दूसरी कंट्री में ट्रेवल करो विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन। आपको आपके ऑनर को बताना होता है कि आप इस जगह हॉलीडे पे या छुट्टी पे जा रहे हो। तो दोस्तों, Reality vs Expectation मैं आपको बता दिया। अब आपकी सोच, आपकी समझ बड़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। थोड़ा इस चीज़ को समझो, बहुत दिनों से मैं देख रहा लोगों को परेशान है, तो please with due respect everyone, जो एक्सपेक्टेशन लेके चलते हो वो रियलिटी नहीं है, प्लीज़। तो ये वीडियो स्पेशल उन लोगों के लिए था जिनको Reality vs Expectation के बारे में नॉलेज नहीं थी, आज मैंने दिया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इंस्टाग्राम की आईडी tabrez malik underscore official है दोस्तों, उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या double nine double eight double three double five four पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you very much आपको दोस्तों।